अस्सलाम वालेकुम dear student, thank you very much. आपने मेरी पहली वीडियोस देखी, उनको लाइक किया, सब्सक्राइब किया और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी आने वाली वीडियोस भी आप देखेंगे, लाइक करेंगे और शेयर करना ना भूलिएगा। मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज का हमारा टॉपिक है Types of business, जिसमें हम sole traders, partnership and corporation या कंपनी, हम उसको डिस्कस करेंगे और उनके एडवांटेजेस एंड disadvantages को देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे Sole Trader. Sole Trader क्या होता है? जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, sole, sole mean single, one, one person business या Sole Trader किसी एक शख्स का business जो हो हम उसे Sole Trader का नाम देते हैं। A sole trader is someone who is self employed and run their, runs their own business as an individual but can also employ staff members. Being sole trader mean you are solely responsible for the business and its debts. The business and the owner are effectively one and the same. This means any losses made by the business must be paid for out of your own pocket. This is called unlimited liability. Sole trader क्या होता है? Sole Trader एक ऐसा शख्स होता है जो अपना business स्टार्ट करता है, उसमें वो ख़ुद वर्किंग भी करता है, ख़ुद काम भी करता है। बीइंग अ Sole Trader आप हर चीज़ के आप खुद रिस्पॉन्सिबल होते हो, business के लॉस के, business के प्रॉफिट के। अगर business को प्रॉफिट है वो तो सारा का सारा एक ही शख्स को मिलता है, और अगर business को लॉस होता है तो तमाम लॉस का रिस्पॉन्सिबल एक ही बंदा होता है। तमाम का तमाम जो लॉस है उसको एक ही बंदे को सफ़र करना होता है। जो उसका ओनर है वही उस लॉस को बर्दाश्त करता है, जिसको अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़ कहते हैं। It's mean कि business में जितना भी लॉस होगा उसको अपनी जायदाद बेचनी पड़े, उसको अपनी प्रॉपर्टी बेचनी पड़े, उसको जितना भी जितनी लाइबिलिटीज़ होंगी उस पर वो उसने मस्ट पे करनी है। तो Sole Trader की लाइबिलिटीज़ अनलिमिटेड होती हैं, ऐसा नहीं होता कि उसकी लिमिटेड लाइबिलिटीज़ हों। उसकी लाइबिलिटीज़ अनलिमिटेड मीन कि business में जितना भी लॉस होगा वो तमाम के तमाम लॉस का वो अकेला ही बंदा जो है वो रिस्पॉन्सिबल होगा। तो sole trader mean one man business, only one man show जैसे हम कहते हैं, ये एक ही शख्स का business होता है और प्रॉफिट का भी सारा का सारा एक ही शख्स को मिलता है और सारा का सारा लॉस भी एक ही शख्स बर्दाश्त करता है। इसी तरह अगर हम देखें तो हम कहते हैं इसके एडवांटेजेस क्या क्या हैं और disadvantages क्या क्या हैं। अगर इसके एडवांटेजेस हम देखें तो after you have paid tax you can keep all business profit. तो जैसा कि मैं बता चुका कि एक ही शख्स को सारा का सारा प्रॉफिट business का मिलता है। जब वो अपने सारे एक्सपेंडिचर कर लेता है, टैक्स पे कर देता है, तो business का जितना प्रॉफिट होता है वो एक ही शख्स को मिलता है। You have full control of how your business is run and all decisions can be made by you alone.
अलोन मीन के एक ही शख्स एक ही शख्स तमाम business को कंट्रोल करता है और सारे के business के जितने डिसीजंस होते हैं वो एक ही शख्स करता है। Made by you alone. Alone mean कि एक ही शख्स जो है वो business के तमाम के तमाम डिसीजंस करता है और एक ही शख्स business को कंट्रोल भी करता है। Your business data is kept private mean secrecy. इस business की सेक्रेसी बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि एक ही शख्स के पास तमाम का तमाम डाटा होता है, उसी को पता होता है कि उसको business में कितना प्रॉफिट हुआ है, उसके अलावा वो किसी और को शो नहीं करता। ये Sole Trader का बहुत बड़ा एक बेनिफिट या एडवांटेज या मेरिट आप इसको कह सकते हैं। तो ये थे इसके एडवांटेजेस कि हमने कहा कि Sole Trader business के कौन कौन से एडवांटेजेस हैं, कौन कौन से मेरिट्स हैं, कौन कौन से फ़वाइद हैं। इस तरह disadvantages या डीमेरिट्स या नुकसानात हम देखते हैं। You are liable for any business losses. Business में जितने भी लॉसेज होते हैं वो एक ही शख्स को पे करने पड़ते हैं। It can be difficult for a sole trader to financially funds their business ventures. अब उसके लिए एक एक शख्स ही तमाम को तमाम कैपिटल दे रहा होता है तो वो तमाम के तमाम जब कैपिटल वो दे रहा होता है तो जितना ही कैपिटल उसके पास होता है वो उतना ही इन्वेस्ट करता है, उससे ज़्यादा business में उस चीज़ को इन्वेस्ट नहीं कर सकता। जितना सरमाया उसके पास होता है वो उतना ही देता है, उसके अलावा उस जो business में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता या अपनी business की इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज़ नहीं कर सकता। The pressure for a business to succeed in placed on an individual shoulder. अगर आप देखें तो तमाम का तमाम business का प्रेशर एक ही शख्स के कंधों पर होता है, एक ही शख्स पे होता है। Business का तमाम प्रेशर, तमाम एक्टिविटीज़ को जब एक बंदा कंट्रोल कर रहा होता है तो तमाम का तमाम प्रेशर भी एक ही शख्स बर्दाश्त करता है। अगर business को जैसे हमने बताया लॉस होता है, या उसने सप्लाई करनी है या उसने परचेजेस करनी है या उसने सेल करना है, तमाम की तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी एक ही शख्स के सर पर होती हैं, एक ही शख्स के कंधे पर होती हैं। तो ये इसका disadvantages और एडवांटेजेस हमने डिस्कस किए कि अगर आप Sole Trader का business कर रहे हैं तो उसके कौन कौन से एडवांटेजेस हैं और कौन कौन से disadvantages हैं। इसी तरह सेकंड टाइप ऑफ business अगर देखें तो वो है Partnership. तो Partnership हमने कहा था किसको कहते हैं। Partnership हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे कि two or more than two person carry on their activities for the purpose of earning profit. कि दो या दो से ज़्यादा लोग जब कारोबारी एक्टिविटीज़ करते हैं या business की एक्टिविटीज़ करते हैं या कोई भी एक्टिविटीज़ ऐसी करते हैं जिनका पर्पस अर्निंग प्रॉफिट हो, तो हम उसको Partnership का नाम देते हैं। Two and more than two persons. अब इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। हम कहते हैं a partnership is where two or more people form a business together and all business partner share responsibility for the business. The profit made are split between each partner and they are individually responsible to pay their share of tax.
तो देखें Partnership का business क्या होता है। दो और two and more, more than two person, दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर एक business की जितने भी काम होते हैं वो करते हैं, business की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को उठाते हैं, business को रन करते हैं, business को चला रहे होते हैं। तो जितना भी business का प्रॉफिट होता है वो उन्हीं पार्टनर्स को मिलता है जितने पार्टनर्स business में इन्वॉल्व होते हैं। टू होते हैं, थ्री होते हैं, फोर होते हैं, जितने भी business के पार्टनर हैं तमाम की तमाम उनको जितना प्रॉफिट होता है उतने ही शेयर के मुताबिक हम उनको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं उन पार्टनर्स के दरमियान। और वो टैक्स, टैक्स पे के, पे करने के हर पार्टनर अपना टैक्स खुद पे करता है, क्योंकि जितना प्रॉफिट का हिस्सा वो लेता है उसी प्रॉफिट के हिस्से पर वो टैक्स भी पे करेगा। तो देखिए हमने कहा Partnership में Sole Trader में ओनली वन पर्सन होता है, जबकि Partnership के आपके two and more than two person होते हैं। तो इसके Partnership के एडवांटेजेस एंड disadvantages क्या हैं हम वो भी देख लेते हैं। अगर Partnership, जैसे हमने Sole Trader के Advantages and disadvantages पढ़े, अब हम Partnership के देखते हैं। The mo-, the more partners, the higher profit possibility and the easier to financially fund the business. Sole trader में तो सारा एक ही शख्स कंट्रोल कर रहा होता है, एक ही शख्स इन्वेस्ट कर रहा होता है, तो इस वजह से इतने फंड्स उसके पास नहीं होते, जबकि Partnership में two and more than two person involve होते हैं, ज़्यादा लोग इन्वॉल्व होते हैं, तो इसलिए उसका कैपिटल भी ज़्यादा होता है, इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा होता है। तो जब इन्वेस्टमेंट आपकी ज़्यादा होगी तो प्रॉफिट के भी चांसेस ज़्यादा होंगे। तो जितना प्रॉफिट होगा वो उतना पार्टनर्स के में डिस्ट्रीब्यूट हम कर देते हैं। इसी तरह देखें, a partnership allows a business task responsibilities to be assigned to each partner depending on their skills, which takes the stress off just one person. देखें जैसा कि Sole Trader में तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, तमाम टेंशन, तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी एक शख्स पर होती थी, ये आप असाइन कर देते हैं जितने भी आपके पार्टनर्स होते हैं कि आपकी वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, वो पार्टनर्स में तकसीम हो जाती है। इस वजह से आपका काम बेहतर तरीके से होता है क्योंकि आपके पार्टनर्स होते हैं। हर जो जिस बंदे की जो स्किल्स होती हैं, जिस पार्टनर की जो स्किल होती है, उस स्किल्स के मुताबिक वो अपना काम सर अंजाम देता है। इसी तरह का देखें, solving business problem and making decision can be made easier as you get a selection of opinion ideas. क्योंकि आप कहते हैं जैसे हम मैनेजमेंट की टर्म है two heads better than one, कि दो हेड्स, दो आपके सोचने वाले एक से बेहतर होते हैं। तो आप इसी तरह अगर आप देखें तो Partnership में आपके जो लोग जो business में इन्वॉल्व होते हैं पार्टनर्स, वो आपस में डिसीजंस कर सकते हैं, आइडियाज़ दे सकते हैं, ओपिनियन अपनी दे सकते हैं और business को अच्छे तरीके से रन कर सकते हैं। जबकि Sole Trader में क्या प्रॉब्लम था कि एक ही शख्स होता था, वो अपने ही तरीके से काम करता था, उसको आइडिया देने वाला कोई नहीं होता, वो अपने ही आइडियाज़ पे काम करता है, तो वहाँ पर लॉसेस के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसलिए एडवांटेज Partnership का यह है कि Partnership में आपको दो या दो से ज़्यादा जितने पार्टनर्स होते हैं वो उसके मुताबिक आपको आइडियाज़ भी देते हैं।
इसी तरह अगर आप देखें डिसएडवांटेजेस कि जैसे इसके एडवांटेजेस या मेरिट्स हैं, इसी तरह इसके डीमेरिट्स भी हैं, डिसएडवांटेजेस भी हैं। The possibility to disagreement, not being able to come to an agreement on how the business is run. देखिए Partnership का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि अगर पार्टनर्स में आपस में कोई डिस्प्यूट आ जाता है, कोई प्रॉब्लम हो जाता है और वो एग्रीमेंट के मुताबिक उस business को ख़त्म कर देते हैं, किसी टाइम भी वो business ख़त्म हो सकता है। उनकी कहीं पे भी आपस में डिस्प्यूट आया तो उस business के ख़त्म होने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस होते हैं, उस business को फिर वो रन नहीं कर सकते। Taxation laws say that all partner must pay their own tax just like a sole trader would. Also, if a partner obtain a certain level of profit, the partner may be faced to pay more than they would in a limited company. देखें Partnership में जो पार्टनर होता है उसको जितना प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट पे वो टैक्स पे करता है। जैसे Sole Trader अपना टैक्स पे करता है, सेम इसी तरह हर पार्टनर अपना टैक्स पे करता है। ऐसा नहीं होता कि आपने टोटल प्रॉफिट में से आपने टैक्स पे कर दिया तो आपने टोटल टैक्स अगर पे प्रॉफिट में से टैक्स पे कर दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि हर पार्टनर अपना टैक्स पे नहीं करेगा। हर पार्टनर इंडिविजुअली अपना टैक्स पे करता है, जिसकी वजह से इनको जो जो प्रॉफिट का शेयर मिलता है, डबल टैक्सेशन भी आप इसको कह सकते हैं कि business में भी वो टैक्स पे करते हैं और हर पार्टनर अपना टैक्स भी पे करता है। तो देखिए यहाँ पे जब हर पार्टनर अपना टैक्स पे कर रहा है तो पार्टनर का प्रॉफिट जो है वो कम हो जाता है टैक्स की वजह से, क्योंकि उसने टैक्स पे कर रहा होता है। तो देखिए ये हमने पढ़ा कि Partnership के क्या एडवांटेजेस और क्या डिसएडवांटेजेस हैं। इसी तरह हम देखते हैं कंपनी या Corporation क्या होता है। A limited company is an organization that is set up to run a business. Unlike a sole trader, partnership allow of all business finance are kept separate to your personal finance. After payment of corporation tax, the profit are available to distribute the shareholder as dividend. Public limited में एक्चुअली आपके शेयर होल्डर्स इन्वॉल्व होते हैं, ये बहुत बड़ा सेटअप होता है। जो ऑर्गेनाइजेशन होती है ये Sole Trader या Partnership की तरह का नहीं होता, इसमें ज़्यादा पार्टनर इन्वॉल्व होते हैं, पार्टनर इसमें ज़्यादा शेयर होल्डर इन्वॉल्व होते हैं, वो शेयर इन्वेस्ट कर शेयर की में इन्वेस्टमेंट करते हैं। कंपनी की इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज़्यादा होती है और कंपनी को जितना भी प्रॉफिट होता है वो अपने शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। जो आपको प्रॉफिट डिवाइड डिस्ट्रीब्यूट करते हैं आप शेयर होल्डर में, उसको डिविडेंड का नाम दिया जाता है। डिविडेंड मीन डिवाइड करना, कि प्रॉफिट को आप डिवाइड कर देते हो शेयर होल्डर्स में, कि आप उनमें डिस्ट्रीब्यूट कर देते हो कि जो कंपनी का टोटल प्रॉफिट होता है उसमें से आप उन जो जितने भी आपके शेयर होल्डर्स होते हैं उनको उनका हिस्सा प्रॉफिट का आप पे कर देते हैं।
तो कंपनी या Corporation ये एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, एक लीगल एंटिटी होती है, ये एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। इसमें जितने भी लोग इन्वॉल्व होते हैं इसका ओनर कोई नहीं होता, ये तमाम के तमाम शेयर होल्डर होते हैं। अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो उसका तो आपका ओनर हो सकता है, लेकिन अगर पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो उसमें तमाम के तमाम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर्स होते हैं, जो आपके शेयर होल्डर्स होते हैं, उनके आपस में इलेक्शन होते हैं, वहीं से वो फिर आप क्या बनाते हैं, एक बोर्ड बना लेते हैं और वो बोर्ड ही उसको आपकी Corporation या कंपनी को रन कर रहा होता है। तो देखिए आपकी कंपनीज में आपके शेयर होल्डर होते हैं, जो ओनर होते हैं वो आपके शेयर होल्डर होते हैं। There are two types of company, public limited company, जैसा कि मैं बता चुका, share can be bought and sold through stock exchange, इनके शेयर स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू सेल किए जाते हैं। Private limited company can not buy and sell share, क्योंकि ये प्राइवेट लिमिटेड किसी एक शख्स की भी हो सकती है, इसमें दो भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, थ्री भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, लेकिन पब्लिक लिमिटेड कंपनी उसके शेयर्स ओपन मार्केट में सेल्स एंड परचेज होते हैं। तो ये हमने पढ़ा कि Corporation या कंपनी क्या होती है, ये एक लीगल एंटिटी होती है जिसके शेयर आप, हमने कहा कि आप क्या करते हैं, सेल्स कर सकते हैं और इस कंपनी के शेयर्स को आप ओपन मार्केट में भी सेल कर सकते हैं। इसी तरह हम अब कंपनी के एडवांटेजेस देखते हैं। When registered a limited company, you must register the company name with Companies House. The business identity is unique to you and will be protected from the business trying to use the same name. देखिए आपका सबसे बड़ा इशू जो आता है, या स-, इसका सबसे बड़ा जो प्रॉ-, अ, फ़ायदा होता है, एडवांटेजेस होता है, वो आपका क्या है, when register, अगर आपकी कंपनी रजिस्टर हो जाती है किस जो, जो है आपके क-, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास या कंपनी हाउस में, तो इसका एक अपनी एंटिटी होती है, इसकी एक अपनी ही पहचान होती है, ये अपने नाम से ही स्टार्ट की जाती है, इसकी अपनी, अ, जो है ओनर से एक सेपरेट सेपरेट एंटिटी होती है। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि अगर आपके शेयर होल्डर्स आते जाते रहते हैं तो कंपनी पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, कंपनी के शेयर सेल्स भी होते रहते हैं, परचेज भी होते रहते हैं, तो कंपनी पे आपका business ख़त्म नहीं होता। You have to opinion to offer company share to your employees, which motivates them more and give a chance to have a say in how to the business is run. तो देखिए अपने एम्प्लॉइज़ पे भी आप अप-, इसके शेयर सेल कर सकते हैं। जब आप इसके शेयर सेल करते हैं तो वो मोटिवेट होते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसका चांसेस होते हैं इसको अच्छे तरीके से चलाने के, और ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस इसके होते हैं इसकी इम्प्रूवमेंट में। तो कंपनी के शेयर्स आप ओपन मार्केट में भी सेल्स कर सकते हैं और आप इसको अपने एम्प्लॉइज़ में भी शे-, से-, शे-, शे-, सेल कर सकते हैं, जिससे आपकी एम्प्लॉइज़ की परफॉर्मेंस भी बेहतर होगी, कंपनी का प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा और कंपनी अच्छे तरीके से आगे भी बढ़ सकती है।
अब हम देखते हैं कंपनी के डिसएडवांटेजेस क्या हैं। जैसे इसके एडवांटेजेस हैं उस तरह वैसे ही इसके डिसएडवांटेजेस बहुत हैं। देखें, book keeping and accounting of a limited company is more complex as you are required to keep accurate record as a good along and the submit a range of data each year. तो देखिए, आपकी अकाउंटिंग की बुक को इधर मेंटेन किया जाता है, बुक में जो बुक कीपिंग की जाती है वो बहुत स्ट्रांग कर होनी चाहिए, क्योंकि इसका कंपनी का रिकॉर्ड बहुत एक्यूरेट होना चाहिए। Sole Trader में आप अकाउंटिंग के रिकॉर्ड का इतना ख्याल नहीं करते, Partnership के business में भी आप अकाउंटिंग का इतना ख्याल नहीं करते, जबकि कंपनी जब आप बना रहे हैं या कंपनी के अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं तो वहाँ पर आपने बुक कीपिंग और अकाउंटिंग का जो रिकॉर्ड होता है उसको बहुत आपने एक्यूरेट रखना होता है। इसके बाद आप देखिए, private limited company can't trade their share with the public as a way to boost capital. देखिए, आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी अपने शेयर ओपन मार्केट में सेल नहीं कर सकती अपने कैपिटल को इंक्रीज करने के लिए, वो सिर्फ और सिर्फ पब्लिक लिमिटेड कंपनी ही कर सकती है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी नहीं कर सकती। Director and shareholder may not agree on how the business is run as well as new ideas. जो डायरेक्टर्स होते हैं, शेयर होल्डर जो हैं आपके, मे not be agree, वो अगर एग्री नहीं होते ऑन the business, वो business रन नहीं हो सकता, न्यू आइडियाज़ आपके नहीं आते। जबकि Sole Trader में तमाम के तमाम डिसीजन एक शख्स लेता है, Partnership में भी आपके न्यू न्यू आइडियाज़ आते रहते हैं, जबकि आपके शेयर होल्डर या डायरेक्टर्स हैं ये अगर किसी बात पे एग्री नहीं होते तो वो business में उसको आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। Certain information on the company, its directors and shareholder is available, available in the public domain. तो देखिए, इनकी जितनी भी बातें होती हैं उनमें सेक्रेसी नहीं होती, वो जनरल पब्लिक में इशू हो जाती हैं या अवेलेबल होती हैं या लीक हो जाती हैं। आपकी Corporation में या कंपनी में आपकी जो है आपकी इस business में आपकी सेक्रेसी नहीं होती, जबकि Partnership में और इस आपकी Sole Trader में ज़्यादा से ज़्यादा सेक्रेसी होती है। ये आपकी जितने भी शेयर होल्डर्स होते हैं, ये जितने भी आउटसाइडर्स होते हैं, जनरल पब्लिक होती है, उनको आपकी इंफॉर्मेशन उसके मुताबिक हो जाती है कि इस कंपनी ने प्रॉफिट कितना किया है, इसके शेयर्स कितने हैं, इसका कैपिटल कितना है, कितने मार्केट में इसकी शेयर की प्राइस कितनी है, इसको शेयर पे प्रॉफिट कितना हो रहा है, या business में जितनी भी business की आप कह सकते हैं कॉन्फिडेंशियल चीज़ें होती हैं वो भी जनरल पब्लिक को आपकी इशू हो सकती हैं। तो इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि इसमें सेक्रेसी नहीं होती। तो देखिए, अब हमने business की टाइप्स को डिस्कस किया, उसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज को डिस्कस किया कि Sole Trader, आपकी Partnership और आपकी Corporation या कंपनी में आपके एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं, इसी तरह आगे चल के हम इस हमने Partnership पे भी क्वेश्चन कर चुके हैं, हम Sole Trader पे भी क्वेश्चन कर चुके हैं। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक होगा उसमें हम जाने से पहले पहले हमने कहा कि हम इसको डिस्कस कर लें कि Corporation क्या होती है। बुक कीपिंग हम अकाउंटिंग इसकी पढ़ेंगे कि इसके शेयर्स कैसे इशू किए जाते हैं, हम इसके कैपिटल कैसे आता है और ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स को किस तरीके से मेंटेन करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। आपका कोई क्वेश्चन, कोई क्यूरी हो, आप क्वेश्चन कर सकते हैं, कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। Thank you very much. मेरी वीडियोस को देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you very much.